madhya pradesh का चुनावी दंगल शुरू हो चुका है। सोमवार को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान बुदनी सीट से अपना नामांकन दाखिल करेंगे। नामांकन से पहले शिवराज सिंह चौहान बुदनी पहुंचे हैं और उन्होंने आज का दिन बुदनी के लोगों के साथ बातचीत कर बिताया। बुदनी सीट को बीजेपी का गढ़ कहा जाता है। साल दो हज़ार तीन से बुदनी सीट पर बीजेपी कमल खिलाती आ रही है। बुदनी में शिवराज सिंह चौहान की पत्नी साधना सिंह और उनके बेटे कार्तिकेय भी मौजूद रहे। बीजेपी कह रही है कि इस बार madhya pradesh में बीजेपी तीन तीन दिवाली बनाएगी। पहली दिवाली त्योहार की होगी, दूसरी बीजेपी की जीत की और तीसरी दिवाली अयोध्या में राम मंदिर बनने की।
रणदीप सुरजेवाला कह रहे हैं कि आप लोग भले कहते रहो कपड़ा फाड़,
अब इनके लिए राजनीति नाटक होगी या फिल्मी ड्रामा होगी, हमारे लिए तो जनता की सेवा है, हमारी तो भगवान अपनी जनता है। ये जय क्या है, बीरू क्या है, भगवान जाने आपस में उनके संबंध कैसे हैं। उनकी सफाई आज वो दे रहे हैं ट्वीट करके, नहीं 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 अच्छे हैं। अब जय और बीरू एक दूसरे के लिए मरेंगे या एक दूसरे को मारेंगे, इसका कोई ठिकाना नहीं।
वो तो आप लोग कहते हैं कि बीजेपी गब्बर सिंह बन के झगड़ा कराना चाहती है।
जय हो।
ये देखिए राम भरत मिलाप हो रहा है, मुख्यमंत्री के क्षेत्र में तमाम लोग आकर उनसे मिल रहे हैं। सर सर वो कह रहे हैं कि आप लोग गब्बर सिंह की भूमिका अदा कर रहे हो, जय वीरों में झगड़ा कराना चाहते हो।
भारतीय जनता पार्टी तो सज्जन शक्तियों के साथ देती है, सज्जन शक्ति है। ये गब्बर फब्बर तो उन, उन्हीं की रचनाएं हैं। कभी वो मुझे कलाकार कहते हैं, कभी और कुछ कहते हैं, उनको केवल फिल्में याद रहती है।
सर एक आखिरी सवाल, एक आखिरी सवाल हो सर, जो वो कह रहे हैं कि जो धर्म धर्म को बीच में लाते हैं और राम मंदिर की बात जो है कि राम मंदिर और भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम राम राजनीति का विषय कैसे हो सकते हैं, पोस्टर लगे हुए हैं और उन्होंने इस पर शिकायत भी की है।
दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज काहू नहीं व्यापा, ये राम राज की कल्पना है। भारतीय जनता पार्टी राम राज को ही धरती पर उतारना चाहती है। बापू भी कहते थे राम राज मेरा आदर्श है, राम हमारे अस्तित्व हैं, आराध्य हैं, प्राण हैं, भगवान हैं और भारत की पहचान है। उनके बिना देश नहीं जाना जा सकता। लेकिन राम भगवान के, राम मंदिर के, महाकाल महालोक के अगर होर्डिंग लगे हैं तो उनसे एलर्जी क्यों है? क्योंकि पहले ये काल्पनिक बताते थे, अयोध्या में मंदिर बनने नहीं चाहिए, एक नहीं कई तर्क अदालतों में भी देते थे। अब भारतीय जनता पार्टी तो सनातन संस्कृति में विश्वास रखती है।
सर अब की बार कितने अब की बार कितने पार?
अब तक की सबसे ज्यादा सीट मिलेगी भारतीय जनता पार्टी को, अब तक की सबसे बड़ी जीत।
तो सीएम शिवराज सिंह चौहान ने पर्चा भरने से पहले बुधनी विधानसभा क्षेत्र में जन आशीर्वाद यात्रा निकाली। जन आशीर्वाद यात्रा के दौरान सीएम शिवराज सिंह चौहान ने मतदाताओं से वोट देने की अपील की। वो लोगों के घर गए, मंदिर जाकर पूजा अर्चना की। शिवराज सिंह चौहान के बुधनी पहुंचने से बीजेपी कार्यकर्ताओं का जोश हाई हुआ। तीन तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं बुधनी में जिस वक्त सीएम शिवराज सिंह चौहान पहुंचे, मंदिर में दर्शन पूजन किए और बीजेपी कार्यकर्ताओं में जोश दिखाई दिया।
तो ये तीन तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं जहां पर देखिए बुधनी जिस वक्त शिवराज सिंह चौहान पहुंचे थे किस तरीके से जोरदार उनका स्वागत किया गया और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता भी जोश से लबरेज नजर आए। लेकिन इन सब के बीच में मंदिर में जाकर पूजा अर्चना की, जो कार्यकर्ता वहां पर मौजूद थे, जो आम लोग वहां पर मौजूद थे, उनसे मुलाकात करते हुए सीएम शिवराज सिंह चौहान। पर्चा भरने से ठीक पहले की ये तस्वीरें, फूल मालाओं से स्वागत किया गया। हालांकि इस बार राह जो है वो भारतीय जनता पार्टी की आसान नहीं होने वाली है और यही बात जानती है बीजेपी और इसीलिए लगातार खुद ग्राउंड पर मौजूद है सीएम शिवराज सिंह चौहान। लेकिन ये आज की तस्वीरें दिखा रहे हैं जिस वक्त पर्चा भरने जा रहे थे ठीक उससे पहले की तस्वीरें, फूल मालाओं से स्वागत किया गया, जोश के साथ भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया, मंदिर भी गए, पूजा अर्चना की, आशीर्वाद लिया। तो सोमवार को पर्चा भरेंगे सीएम शिवराज सिंह चौहान, लेकिन आज ही पहुंच चुके हैं बुधनी और वहां पर बीजेपी कार्यकर्ताओं ने जो उनका स्वागत किया है उसकी ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। देखिए किस तरीके से कार्यकर्ता उनका स्वागत कर रहे हैं।
शिवराज सिंह चौहान के नामांकन से पहले बुधनी के लोगों में चुनावी माहौल कैसा है, ये NEWS एटीन इंडिया की टीम ने समझने की कोशिश की। बुधनी के लोगों ने क्या कहा वो आपको सुनवाते हैं।
तो आप मुख्यमंत्री के विधानसभा क्षेत्र बुधनी में रहते हैं?
जी हाँ।
लाडली बहना के बारे में पता है आपको?
जी हाँ पता है।
आपको मिलता फायदा?
नहीं, मेरे को नहीं मिलता अभी।
क्यों, आपको क्यों नहीं मिलता?
तो अभी मेरी शादी नहीं हुई ना।
तो आपको मतलब जो मुख्यमंत्री कह रहे हैं, मुख्यमंत्री ने घोषणा की थी, पहले घोषणा की थी सरकार ने कि उन लड़कियों को भी जोड़ेंगे, तो मतलब आपको भी इंतजार है?
तो हाँ, अभी मतलब साइट खुली नहीं है ना, इस इस वजह से नहीं हुआ।
अच्छा, तो मतलब आपको इंतजार है?
जी हाँ।
तो ये आपके परिवार में किसी को मिलता है?
हाँ मिलता है मेरी मम्मी को।
अच्छा तो कितना मतलब उसमें ये लोग जो बीजेपी का दावा है वो तो कि तीन हजार तक करेंगे।
जी। हाँ, अभी शुरू में उन्होंने एक हजार दिए थे, उसके बाद में साढ़े बारह सौ दिए हैं, अब अगली किस्त जो आएगी वो शायद पंद्रह सौ की होगी।
तो बहनों को तो मिल रहा है, भाइयों को तो नहीं मिल रहा।
तो भाइयों को काफी चीजों का फायदा मिल रहा है, किसान सम्मान निधि मिल रही है किसानों को, और भी दूसरी योजनाओं का फायदा मिल रहा है, सीखो कमाओ।
बहुत सारी चीजें मिल रही है,
बहनों बहनों से आपको जेलसी तो होती होगी ना कि ऐसी मतलब देखो मतलब लाडली बहना योजना की जगह एक लाडली भाई योजना भी तो हो सकती है।
तो लाडली बहना योजना में मम्मी को मिल रही है, उसके बाद भाभियों को मिल रही है, और भी घर पे और मिल रही है ना फायदा, उसका तो फायदा तो मिल रहा है ना।
बहुत सारी योजनाएं जो भैया के लिए भी है, ऐसी बात नहीं है।
लाडली बहनों के लिए तो एक ही योजना बनी है, लेकिन भैया के लिए पहले से बहुत सारी योजनाएं चल रही हैं।
भैया भैया और जो बहन जो है ये तो कह रही है कि आपको तो बहुत ज्यादा मिल रहा है, पहले से ज्यादा मिल रहा है।
हाँ, किसान सम्मान निधि मिल रही है, इसके बाद में और भी दूसरी योजनाओं का फायदा सभी को मिल रहा है, सब्सिडी वगैरह भी मिल रही है। अभी हमारे पिताजी को भी वो डली थी, इसके बाद किसान सम्मान।
बुधनी सीट बहुत खास है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के लिए, क्योंकि कर्मभूमि है उनकी, लगातार वो यहां से जीत दर्ज कर रहे हैं। ऐसे में शिवराज के खिलाफ Congress ने रामायण के हनुमान का किरदार निभाने वाले विक्रम मस्ताल को मैदान में सीट से उतारा है, जबकि समाजवादी पार्टी ने मिर्ची बाबा को मैदान में उतार दिया है। बुधनी के समीकरण पर शिवराज सिंह चौहान ने क्या कहा वो भी आपको सुनवाते हैं।
आपके लिए विक्रम मस्ताल मतलब रामायण के हनुमान आपके सामने है, इसके साथ साथ समाजवादी पार्टी कह रही है कि मिर्ची बाबा आपके सामने आएंगे।
नहीं, जो भी, मैं तो सबका सम्मान करता हूँ सबको लड़ने का अधिकार और हक है, वो आराम से चुनाव लड़ें।
सर, ये Priyanka Gandhi madhya pradesh आई और उन्होंने जो एक बात कही कि बीजेपी काम नहीं धर्म की बात करती है, साथ ही साथ मैं उनको कोट कर रहा हूं Priyanka Gandhi को कि दो सौ पच्चीस महीने में दो सौ पचास घोटाले।
इनसे ज्यादा झूठ कोई बोलता नहीं है। मुझे लगता है Congress ने ये दोनों भाई और बहन को झूठ बोलने की ही ट्रेनिंग दी है। अब ऐसी अजीबोगरीब बात करती है, जैसे वो कहती है तीन साल में केवल इक्कीस लोगों को रोजगार दिया। मैडम कुछ तो शर्म करो, आप देख लें शासकीय नौकरियां इसी साल कितनी मिली है, नियुक्ति पत्र हमने दिए हैं। मैंने खुद साठ हजार से ज्यादा नियुक्ति पत्र अपने हाथों से बांटे हैं कार्यक्रम कर करके। तो इनको तो केवल झूठ बोलना है, सौ बार बोलो तो शायद लोग सच मानते रहें। और इसलिए भ्रष्टाचार इनको इसलिए याद रहता है कि इनकी जो सरकारें थी उनने भ्रष्टाचार के नए रिकॉर्ड बनाए थे। madhya pradesh को भी तबाह इनने किया और देश को भी बर्बाद दो हज़ार चौदह के पहले इन्हीं ने किया, इन्हीं की खानदान ने किया। अब कम से कम एक बात तो वो सच बोल गई कि अमेठी में भी सड़क नहीं बनी तो पापा को डांट दिया था लोगों ने। एक सच बोला, बाकी सब झूठ।
सर, ये तीन दिवाली का क्या है? मतलब तीन तीन दिवाली बनाएंगे आप लोग कैसे?
दिवाली आ ही रही है, राम मंदिर बन ही रहा है। बाईस जनवरी को आदरणीय प्रधानमंत्री श्रीमान narendra modi जी मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा करेंगे। भगवान राम उस दिन से अयोध्या में सबको दर्शन देंगे और तीसरे भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी।
पक्का भरोसा है आपको?
पक्का।
अभी सर मैं आपको सुन रहा, आप अटल भरोसा है आपको।
अटल।
अभी आप कह रहे थे कि मैं अब जा रहा हूँ और इसके बाद अब आप लौटूंगा तो madhya pradesh में बीजेपी की सरकार बना के लौटूंगा, अभी आप जनता से कह रहे थे। लेकिन आपकी पार्टी की तरफ से जब चेहरे की बात होती है तो वो मतलब आपका नाम सीधे तौर पर नहीं बोलती। अगले चेहरे
कमल का फूल हमारा चेहरा है, narendra modi जी हमारे चेहरा है, उसमें क्या बात। भारतीय जनता पार्टी हर कार्यकर्ता को दायित्व देती है। मुझे चुनाव जिताने का दायित्व दिया है, हम चुनाव लड़ रहे हैं और चुनाव जीत रहे हैं।
पारंपरिक सीट है ये शिवराज सिंह चौहान के लिए और इस मैदान में उनके साथ में उनका साथ लगातार उनके बेटे भी दे रहे हैं। उनके बेटे कार्तिकेय भी बुदनी पहुंचे। NEWS18 ने कार्तिकेय से खास बातचीत की, क्या कहा सुनिए आप।
कार्तिकेय इस वक्त हमारे साथ हैं। कार्तिकेय जो मुख्यमंत्री के बेटे हैं, आप भी पूरे अपने पिताजी का पूरा चुनाव का काम देख रहे हैं?
केवल मैं नहीं, यहाँ पे सभी कार्यकर्ता और समस्त वासी यहाँ के नागरिकगण सब माननीय मुख्यमंत्री जी का काम देख रहे हैं। केवल ये कहना कि मैं देख रहा हूँ ये भी उचित नहीं होगा, तो सबके सहयोग से चुनाव लड़ रहे हैं।
जी कार्तिकेय, जो इस चुनाव में आपको क्या बात लगती है, क्योंकि आप लगातार पिछले चुनाव में भी आप एक्टिव थे, आपने देखा था, कार्यकर्ता भी थे, तो इस चुनाव में और पिछले चुनाव में क्या फर्क पा रहे हैं?
देखिए, निश्चित रूप से एक चीज जो समान रही है सभी चुनावों में वो ये है कि यहाँ की जनता साहब को अपना परिवार मानते हैं। अलग ये है कि इस बार पिछले चुनाव से और ज्यादा अति उत्साह है लोगों में, जनता में और उत्साह है, वो आप देख भी सकते हैं।
बेटे को आपने सुना, लेकिन शिवराज सिंह चौहान का साथ लगातार उनकी पत्नी साधना सिंह भी देती रही हैं, चाहे किसी योजना को लेकर बात हो या फिर चुनावी मैदान में प्रचार करने की बात क्यों ना हो। पत्नी साधना सिंह ने भी शिवराज सिंह चौहान को लेकर क्या कहा, वो भी बुधनी पहुंची है, सुनिए आप।
अब जो अभी जो कह रहे थे मुख्यमंत्री जी कह रहे थे कि अब मैं यहाँ नहीं आऊंगा, अब तो मैं पूरे madhya pradesh जाऊंगा।
बिल्कुल, पूरे प्रदेश में उनको देखना और यहाँ का चुनाव हमारे कार्यकर्ता लोग देखते हैं।
तो आप तो आओगी ना, आप तो देखोगे।
बिल्कुल, कार्यकर्ताओं के साथ में हम लोग भी प्रचार के लिए जाएंगे।
इस बार आपको क्या लग रहा है, अठारह और तेईस में कुछ फर्क है?
बहुत फर्क है। इस बार बहुत बहनों का पूरा आशीर्वाद मिल रहा है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार फिर पूरे बहुमत के साथ
मतलब पिछली बार जो एक सौ नौ तक पहुंचे थे उससे आगे बढ़ेंगे?
बिल्कुल पूरी तरह से बढ़ेगी और अच्छे उससे हमारी सरकार बनेगी।